आज अंगूर की खट्टी मीठी चटनी बनाते हैं, जिसके साथ आप दो से चार पराठे ज़्यादा खा लेंगे। चलिए चटनी बनाना शुरू करते हैं। तो अंगूर को धोकर हम इसे दो दो पीस में काट लिया है। अब गर्म कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड तेल। अब तेल जैसे गर्म हो जाए तो आप एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए, एक चौथाई छोटा चम्मच kalonji काले वाले डाल दीजिए और थोड़ा सा जल जाने पर डाल दीजिए कटा हुआ अंगूर। और अब इसे अच्छे से चला लीजिए अंगूर को। तो देखेंगे कि एक से दो मिनट में ही अंगूर सॉफ्ट होने लगेगा। बहुत जल्दी अंगूर सॉफ्ट होने लगता है। दो मिनट अंगूर को भूनते हुए हो गया है और अंगूर काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक इसमें टेस्ट अकॉर्डिंग नहीं डालेंगे, एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और इसे मिक्स करेंगे। और अब इसमें हल्का मसाला डाल देंगे जिससे कि चटनी और चटपटा हो जाए। तो एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच सौंफ का पाउडर। इसे हम सौंफ को कूट कर लिए है, हल्का मोटा दरदरा रखे हैं और इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। एक से दो सेकंड तक मसाले को भून लेंगे इस तरह से। और अब साथ में डाल देंगे खजूर। तो खजूर को हम छोटे-छोटे टुकड़े में काट लिया है जिससे कि जल्दी खजूर मेल्ट हो जाए चटनी के साथ। इस तरह से खजूर को डाल देंगे। इसका बीज निकाल कर छोटे-छोटे पीस में काट लिया है और इसे मिक्स करेंगे। और अब इसमें डाल देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी। तो चीनी दो चम्मच लिए हैं क्योंकि अंगूर खट्टे मीठे होते हैं और इसमें खजूर भी डाला है तो वो भी मीठे होते हैं। तो दो चम्मच ही चीनी लिया है, चाहे तो आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। और अब इसे मिक्स करेंगे और अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि खजूर और अंगूर अच्छे से पक जाए। तो इसमें आधे गिलास से थोड़ा कम पानी डाल दिया है और इसे ढक कर लो फ्लेम पर पकने देंगे कि अंगूर जल्दी पक जाएंगे, पर खजूर थोड़ा सा पकने में घुलने में टाइम लगता है। तो लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे चटनी को। तो देखिए पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गया है और इसे हम चला लेंगे। अंगूर पक गए हैं पर खजूर है जो मेल्ट नहीं हुआ है मिक्स। तो इसे हम स्पून से हल्का सा दबाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो खजूर है बड़े-बड़े पीस में दिख रहे हैं वो थोड़ा सा मैश हो जाए, चटनी और गाढ़ी हो जाएगी। तो थोड़ा सा इसमें नमक और डाल दिया है, काला नमक डाला है, नमक कम लग रहा था, और थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है और इसे मिक्स करेंगे तो बहुत अच्छा इलायची पाउडर का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा और सौंफ का भी बहुत यम्मी सी टेस्ट आएगी दोनों का। अरे देखिए चटनी गाढ़ी हो गई है, इससे ज़्यादा गाढ़ी नहीं करना है क्योंकि ठंडी होने पर और गाढ़ी हो जाएगी।
तो ये हमारा अंगूर की खट्टी मीठी चटनी तैयार हो गया है। तो आप इसे रोटी पराठे के साथ खाएं, बहुत ही यम्मी लगेगा। आप दो की जगह चार रोटी खा लेंगे, बहुत ही यम्मी लगता है।